अगर घर में कोई हरी सब्जी ना हो और खाना हो कुछ अच्छा कुछ अलग हट करके तो बनाइए इस सब्जी को यह बहुत टेस्टी बनती और यह बनती है चना दाल से तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी लो मैं यूटूब फैमिली इस मी अर्पिता और वेलकम बैक तो मैं चानल इंप्रेसिव अर्पिता जाट्व यहाँ पर हमने लिया है चना दल, जो कि रात बर भी गोया हुआ है तो इसमें अभी हम आड़ करेंगे, अदरक हैं, लैसुनें और मिर्च हैं चना दाल से यह सब जी बहु弃ता टेस्टी बनती हैं तो इन सबी को मिक्स करके हम जाइड करेंगे तो मैंने यहाँ पर ले लिया है जार, जार में हम सारे डाल को transfer कर देंगे और इसे हम पीसेंगे, महीन हमें नहीं पीसना है, इसे हमें दर्दरा पीसना है और साथ ही साथ ही इसमें हम डाल देंगे, अदरक, मिर्च और लैसुन, quantity सारी आपको स्क्रीन में दिख जाएगी सारी चीजों को हमने जार में ट्रांसफर कर दिया अब हम इसे पीस लेते हैं इधर मैंने एक छोटी सी कटोरी में छे चमबच पॉपी सिट्स जिसे हम पोस्तु दाना या पोस्ता भी बोलते हैं उसे ले लेंगे और इसमें हम एकदम बॉइलिंग वाटर डाल करके इसे हाफ एन आवर के लिए हम रैसे छोड़ देंगे ढख करके ताकि पोस्तु दाना अच्छे से फूल जाए इसे अभी मैं अलग करके रख देती हूँ और यहां पर मैंने ग्रेवी के लिए एक टामाटर जो 25-30 ग्राम के लगबग है और त तरीके का ग्राइंडर में काफी पेस्ट लगवा है तो इसे वेश्ट नहीं करना है पानी हलका डाल की इसी में डाल दीजिए और इसे अब अलग रख देंगे यहां पर हमने चना दाल अदरक लैसुन मिर्च का दरदरा पेस्ट बनाया है देखिए इस तरीके का बनाना है पूरा मही नहीं पिस देना है वरना इसकी पकोडियां अच्छी नहीं बनेंगी इसमें डाल देंगे जीरा और डाल देना है नमक बहुत ही थोड़े से मसाले के साथ यह बनता है सभी चीजों को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे और फिर हम इसकी छोटी छोटी पकोडिय बनाएंगे तो चलिए अब हम इसकी पकोडी बना लेते हैं तो यहां पर मैंने कढ़ाई में डाला है रिफाइन डोल जिसमें हम पकोडी तलेंगे यहां पर तेल को आपको अच्छे से गरम कर लेना है फिर फ्लेम को मीडियम कर देनी है उसके बाद इसमें हम पकोडीया सकते हैं या तो चम्मत से या हाथ से मुझे हाथ से ज़्यादा असान लगता है इसलिए मैं हाथ से बना रही हूँ चम्मत से बस मैंने डाल के दिखा दिया कि जो आपको सुवीधा लगे आप वैसे बना सकते हैं चनी दाल की पकोडिया चोटी-चोटी बनती है क्योंकि यह गरेवी में जाके फूल जाती है तो यहां पर चोटी-चोटी साइस की पकोडिया हम बनाएंगे अगर आपको मेरी यह रेसेपी पसंद आए तो लाइक किजेगा शेर किजेगा फ्रेंड्स और फैमली के साथ कमेंट भी किजेगा और चैनल पर नई होंगे तो सब्सक्राइ किजेगा और मेरे फेस्बुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा पकोडियों को हमें गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राइ करना है इस प्रोसेस में आपको 3-4 मिनिट लग जाएंगे यह पकोडियां काफी कुरकुरी और टेस्टी होती है आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं तो और यूस कर सके और पकोडियों में भी ज्यादा तेल ना रहे इसी तरीके से हम सारी पकोडियों तल लेंगे यहां पर मैंने सेंड बैच बी डाल दिया है और इसे भी हम गोल्डेन स्पीन ब्राउन होने तक बढुड़ करके इसन निकाल लेंगे साहरी पकोडिया ऐसे यह फिर हम बनाएंगे इसकी सबजी तो फकोडिया हमने तल लिये अब इसी ओयल में मैंने चार छोटे आलू को इस तरीके से काट लिया है बड़े बड़े साइज में इसे हम तल लेते हैं एकदम गरमा गरम तेल में हमें आलू को फ्राई करना हैं सिर्फ एक मिनिट के लिए यहा पर इस तरीके से धकन से आप कवर कर लें ताकि आपर चीटे ना उड़े और एक मिनिट के लिए हम इसे फ्राई करके फिर हम इसे निकाल लेंगे इस रेसिपी में आलू बहुत टेस्टी लगती है लेकिन अगर आपको आलू नहीं पसंदे तो आप स्किप कर सकते हैं रेसिपी के लिए प्याज को लाल नहीं करना है बहुत जादा बस प्याज हलका सब गुलाबी हो जाए मुलायम हो जाए उतना ही चाहिए तो देखिए एक से दो मिनिट लगे और प्याज हमारा डन हो गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर मिर्च का पेस्ट सभी जो को अच्छे से मिला देजिए अब टमाटर गया है तो नमक जाएगा यहां पर स्वात के अनुसा और साथी साथ डाल देजिए इसमें हल्दी और इसमें कोई भी मसाले नहीं जाएंगे बस इस अच्छे तरीके से मिला करके इसमें बस मॉइस्टर खतम होने तक हम इसे ख जाल रही हूं और साथी साथ आलू डाल करके दो से तीन मिनिट के लिए अब हम आलू और मसाले को अच्छे तरीके से फ्राइब करेंगे इसमें काफी हमने कम तेल का यूज किया है सबजी में इसलिए आपको पर तेल नहीं दिखेगा आलू यहां कच्छी है तो आलू को प और आलू अब हम चेक भी कर लेंगे तो यहां पर आलू अच्छे तरीके से पक चुकी है बहुत जादा मैशी नहीं करना है अब मैं यहां डाल रही हूं खस-खस का पेश्ट ध्यान रखें जब आलू और मसाले अच्छे तरीके से पक जाए तभी आपको इस पेश्ट को ड बहुत ही अच्छी सब्जी बन करके आती है खुश्ब भी बहुत ही शानदार आ रही है अब हम इसमें ग्रेवी करने के लिए डेड़ ग्लास पानी डालेंगे यहां पर ध्यान रखें पकोड़ी भी पानी जो है एब्सॉप करेगी और यह जो खस-खस है ठंडी होगी यह स हो जाएगी मैं इसे रोटी से खारी हूं इसलिए डेड़ गिलास पानी डाली हूं आप अगर चावल से सब करेंगे तो थाई से तीन गिलास पानी डालिएगा इस रेसिपी में खस-खस को पकाया नहीं जाता है तो हम ढखकल लगा के इसे फूल फ्लेम पर एक बॉयल आने देंगे जैसे ही बॉयल आजाएगा इसमें हम पकोडिया टाल देंगे और पकोडियों को डाल करके गैस के फलेम को हम बंद कर देंगे और भण कर प Defin ə जोो डγल सफ करेंगे अप इसे स्टीम राईस या में रोटी के सब किजिए बहुत ज़़ार टेस्टी लगतों के यह और मैंने इसे बहुत बार खाया है, तो जरूर बनाईएगा, I hope आज की वीडियो आपके लिए helpful हो, और आपको पसंद आया हो, तो चलिए friends, मिलती हूँ next वीडियो में, till then bye bye and take care.